जय हिंद। आज हम class eighth science chapter 4 metals and non metals का एक टॉपिक है uses of metals and non metals, तो इसी के बारे में बात करने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि चैप्टर का एक एक वीडियो बना हुआ है, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। उस Playlist का लिंक कुछ यहाँ पर अपीयर होगा। तो चलिए फाइनली हम सीधे टॉपिक पर आते हैं। तो यहाँ पर दो है यूजेज ऑफ metals और एक है यूजेज ऑफ Non-metals. तो ये किताबी लैंग्वेज को समझने से पहले हम जनरल बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो यूजेज of metals और यूजेज ऑफ Non-metals के बारे में, तो देखिए यूजेज ऑफ मेटल, तो जैसे ही आप यूजेज of metals पढ़ें इसका एग्जाम्पल आना चाहिए। ज-, और जैसे इसका एक दो एग्जाम्पल लेते हैं, तो आयरन कॉपर, जैसे ही जब एग्जाम्पल मन में आ जाए तब आपको उसका यूजेज सोचना है। तो आयरन का क्या क्या यूजेज हो सकता है, तो ट्रेन के पटरी में यूज होता है, दूसरा मशीन में यूज होता है, फिर खेत जोतने वाला हल में यूज होता है, और भी बहुत सारे यूजेज है। फिर कॉपर की बात करें और इलेक्ट्रिकल वायर के अंदर यूज होता है, तो इसका यूज देख लिए। अब हम देखते हैं यूजेज ऑफ Non-metals. तो जैसे ही यूजेज ऑफ Non-metals पढ़े तो आपको मन में इसका दो एग्जाम्पल आना चाहिए। दो एग्जाम्पल लेते हैं, पहला ऑक्सीजन और दूसरा ग्रेफाइट। तो ऑक्सीजन है कि हमारे जीवन जीने के लिए आवश्यक है, ऑक्सीजन बिना ना रह पाएंगे। ग्रेफाइट, दूसरा ग्रेफाइट। जब आप जूनियर क्लासेज में पेंसिल से लिखते थे तो वो पेंसिल का जो मुंडी होता है वो ब्लैक कलर का ग्रेफाइट का बना होता है, और वो ग्रेफाइट क्या है, एक नॉन मेटल है। तो यहाँ पर जो हम यहाँ पर यूजेज ऑफ Non-metals और uses of metals यहाँ पर देखें तो हम पहले आपको यहाँ पर एक तरीका बता दिए। इससे क्या हुआ कि आपको ये जितना भी चीज़ याद करने की आवश्यकता ही नहीं है। सबसे पहले आपको क्या करना है, uses of metals और uses of Non-metals में कि आपको इसका एग्जाम्पल ध्यान करना और फिर उस एग्जाम्पल से उसका यूजेज आपको बनाना है। अब हम देखते हैं किताबी लैंग्वेज। पहला सवाल ये उठता है कि uses of metals हम पढ़ क्यों रहे हैं और metals का यूज क्यों होता है, इसका पीछे का रीजन क्या है। तो इसका पीछे का रीजन है metals का बहुत सारे प्रॉपर्टीज, ये अपने प्रॉपर्टीज के लिए यूज होता है। जैसे इसका बहुत सारे प्रॉपर्टीज है यहाँ पर, जैसे देखते हैं metals are hard strong malleable, high melting and boiling points, high density. तो ये क्या है, इसका एक प्रॉपर्टीज है बहुत सारा। जैसे यहाँ पर देखिए हार्ड एंड स्ट्रांग मतलब हार्ड है और मजबूत भी है, मॉलिएबल मतलब थिन सीट्स में बदला जा सकता है, हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट में मतलब बहुत अधिक टेम्परेचर पर मेल्ट या बॉयल होता है। फिर हाई डेंसिटी, मतलब जो पर्टिकुलर कोई भी मेटल है उसका जो अंदर जो मोलिक्यूलर लेवल पर क्या है, उसके जो बीच जो मोलिक्यूल है उसके बीच स्पेस है ही नहीं, इसलिए वो क्या है, बहुत स्ट्रांग और सॉलिड है। अब यहाँ पर देखिए, so this why metals are used in, तो यही इसका इतना प्रॉपर्टीज कारण है कि ये प्रयोग किया जाता है। यूजेज ऑफ metals यहाँ पर बहुत सारे होते हैं। तो पहला देखते हैं मेकिंग मशीनरी, ऑटोमोबाइल्स, ट्रेन्स और इंडस्ट्री गैजेट्स। तो यहाँ पर देखिए किस किस चीज़ बनाने में, मशीनरी, जैसे यहाँ पर एक हल जोतने वाला जो ट्रैक्टर होता है तो वह क्या है, एक मशीन है, तो उसमें मेटल जो आयरन यूज होता है। फिर ऑटोमोबाइल जो गाड़ी होता है, जो कार, फॉर्चूनर, ये सब में क्या है, बहुत सारे मेटल का पार्ट प्रयोग होता है। फिर ट्रेन का जो पटरी होता है उसमें प्रयोग होता है। फिर जो इंडस्ट्रियल गैजेट, जैसे दो एग्जाम्पल देते हैं इंडस्ट्रियल गैजेट्स का, पहला सोलर पैनल हो गया, दूसरा पंप्स हो गया। तो ये सब क्या है, इंडस्ट्रियल गैजेट्स है। और देखिए metals क्यों हार्ड और स्ट्रांग है, या ये इस यहाँ पर आपको रिलेट करवाएंगे हर चीज़, यहाँ पर प्रॉपर्टीज को हर एक की वजह से आपको रिलेट करवाएंगे। देखिए जो ट्रेन का पटरी होता है, वो ट्रेन का पटरी जब यहाँ पर जब आयरन हार्ड नहीं होगा तो जब ट्रेन चलेगा तो उसका जो पटरी है वो बैठ जाएगा, इसीलिए आयरन को क्या है, हार्ड होना जरूरी है, वो हार्ड होता भी है। अब दूसरा देखते हैं making aeroplanes and satellites. Satellites और एरोप्लेन्स बनाने में भी क्या है, मेटल का प्रयोग किया जाता है। एरोप्लेन्स कहाँ उड़ता है, हाइट, बहुत ज़्यादा हाइट पर उड़ता है, और सैटेलाइट तो स्पेस में ही उड़ता है। तो जो एरोप्लेन्स और सैटेलाइट का जो पार्ट्स होता है, जो उसमें पार्ट्स प्रयोग होते हैं वो मेटल का होता है। अब ये किस प्रॉपर्टी के लिए यूज होता है एरोप्लेन्स और सैटेलाइट्स में, तो इसका हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स का प्रॉपर्टीज के लिए, क्योंकि जब एरोप्लेन हाइट पर चढ़ता है तो क्या है, हवा के घर्षण से बहुत हीट जनरेट होता है, क्योंकि metals बहुत ज़्यादा है, इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा है, इसलिए क्या है कि हीट जनरेट होने से भी वो मेल्ट नहीं करता है। अब तीसरा देखते हैं making cooking utensils and water boilers. फिर कुकिंग अटेंसिल जैसे कुकर हो गया, फिर बहुत सारे जो बर्तन है, फिर वाटर बॉयलर जिसमें पानी गर्म करते हैं, तो इन सब को जो आग के फ्लेम पर रखते हैं फिर भी ये मेल्ट नहीं करता, क्योंकि इसका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है वो बहुत हाई है और बहुत हार्ड होता है इन सब मेटल जो है। अब चौथा, silver foil is used for decorating sweets.
सिल्वर फॉइल्स डेकोरेटिंग स्वीट्स के लिए प्रयोग किया जाता है। डेकोरेटिंग स्वीट मिठाई बाजार में देखे होंगे उसको पर क्या होता है, उजला उजला लगा हुआ होता है, वो क्या होता है, सिल्वर का फॉइल होता है। इसे देखने में काफी बढ़िया लगता है, तो वो मिठाई पर भी यूज होता है सिल्वर फॉइल। अब पांचवा, zinc is use to make dry cells. ये जो जिंक मेटल है ये ड्राई सेल्स बनाने में प्रयोग किया जाता है। ये ड्राई सेल्स क्या है, पहले के ज़माना में बहुत टाउन चलता था तो उसमें एक छोटा छोटा बैटरी आता है या घड़ी में भी, तो वो बैटरी जो एक बार यूज होता है फिर उसको फेंक देते हैं, उसी को यहाँ पर कहा जा रहा है। अब हम देखते हैं यूजेज ऑफ Non-metals. तो पहला है non metal is essential for our life which all living beings inhale during breathing. Non metal हमारे लाइफ के लिए आवश्यक है, मतलब यदि नॉन मेटल जो ऑक्सीजन है वो नहीं रहे तो हम लोग दफा हो जाएंगे या हम लोग सीधे चल जाएंगे, मतलब नहीं बचेंगे, क्योंकि ब्रीथ क्या करेंगे। तो इसलिए Non-metals क्या हमारे लाइफ के लिए ज़रूरत है। ऑक्सीजन भी क्या है, एक Non-metals है जो कि हम ब्रीथिंग के दौरान ऑक्सीजन लेते हैं। तो दूसरा, non metals use in fertilizers to enhance the growth of plants. Non metal fertilizers में प्रयोग किया जाता है, इस फर्टिलाइजर में प्रयोग या इसलिए जाता है ताकि प्लांट्स का ग्रोथ बढ़ाया जा सके। आप एक फर्टिलाइजर का नाम सुने होंगे एनपीके, उसमें जो नाइट्रोजन फास्फोरस नॉन मेटल है वो क्या करता है, फर्टिलाइजर में यूज होता है। आप तीसरा देखते हैं, non metal used in water purification process. Non metal बहुत जगह यूज होता है, वाटर प्यूरिफिकेशन प्रोसेस में भी प्रयोग किया जाता है। देखिए जब वाटर फाइनल स्टेज में जैसे बहुत सारा प्रोसेस करके जब अंतिम में आता है तो उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म पानी में बच जाता है। तो एक नॉन मेटल है क्लोरीन, तो उस क्लोरीन का यूज करके जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वाटर में उसको मार दिया जाता है। तो नॉन मेटल वाटर प्यूरिफिकेशन में भी यूज होता है। फिर चौथा है non metal used in the purple coloured solution which is applied on wounds as antiseptic. अब ये क्या मामला है, ये जो नॉन मेटल है पर्पल कलर्ड सॉल्यूशन में प्रयोग किया जाता है। जैसे आपको एग्जांपल देते हैं, जो आयोडीन है, आयोडीन को अल्कोहल के साथ मिला के सॉल्यूशन बनाया जाता है पर्पल कलर्ड सॉल्यूशन। और यह सॉल्यूशन किस में हेल्प करता है, जो घाव हो जाता है आपके पैर कहीं पर, तो उस पर अप्लाई किया जाता है ये पर्पल कलर्ड सॉल्यूशन, और ये एंटीसेप्टिक का काम करता है, मतलब कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से इन्फेक्शन नहीं पकड़ता है इससे। फिर चौथा है non metal use in crackers. Crackers non metal किस में यूज होता है, क्रैकर्स में। जो फास्फोरस है वो क्रैकर्स में प्रयोग किया जाता है। तो बस इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।